जय गौ माता, जय श्री राम। छत्तीसगढ़, सूरजपुर जिला, हमारे ग्राम करवा, पूरे छत्तीसगढ़ में वन पीस का ग्राम है। आइए मैं आप सब लोगों को दिखाता हूँ। इस टाइप से घास पतई लगाकर, पेड़ पौधा लगाकर तरह तरह के औषधि गुण वाला पेड़ पौधा तरह तरह के घास, नेपियर घास, जैसे बहुत सारे प्रकार के घास आते हैं सबको लगा करके इस टाइप का सारे गोवंश को बचाया जा सकता है। आज कामधेनु कल्पतरु सेवा संस्थान, ग्राम करवा, जन समूह सहयोग श्रमदान से ये संचालित है। 125 गोवंश यहाँ हैं। इस टाइप से सारे गोवंश को, पूरे छत्तीसगढ़ का गोवंश को हम लोग बचा सकते हैं, ज़मीन को बचा सकते हैं तरह तरह का पेड़ पौधा औषधि गुण वाला घास पतई को बचा सकते हैं और गोमूत्र गोबर से तरह तरह का खाद, जैविक खाद, जीवामृत खाद, अमृत खाद, गोबर से गैस, गोबर कंडा इत्यादि के माध्यम से हम समाज को रासायनिक मुक्त बना सकते हैं, निरोगी बना सकते हैं। इसमें कई प्रकार का ऊर्जा छुपा हुआ है। गोबर का कंडा बनाने में, गैस बनाने में, सैलरी खाद बनाने में, जीवामृत खाद बनाने में, जैविक खाद बनाने में कितनों का रोज़गार बनेगा। तो इसीलिए इसमें कितना का रोज़गार छुपा हुआ है। तो पूरे छत्तीसगढ़ के समस्त गौ भक्तों को मैं निवेदन करता हूँ, प्रार्थना करता हूँ कि इस टाइप के गौवंश को सब लोग अपने अपने पंचायत के गोठान में संरक्षण करके बचाएँ। सरकार इतना अच्छा व्यवस्था बना दिया है। ये देखिए इस टाइप का गाय लोग को बैठने के लिए जगह बना के रखे हैं और इस टाइप का सोलर का व्यवस्था बना दिए हैं। इस टाइप का रूम बना के रखे हैं। इस टाइप से नाद उद बना के रखे हैं। तो आप सब लोगों से मेरा निवेदन है कि <clears throat> सभी लोग इस टाइप से करें और नहीं कर पाते हैं तो हमारे गरवा, हमारे ग्राम करवा के कामधेनु कल्पतरु सेवा संस्थान के माध्यम से सहयोग सहयोग से बन रहा है ये। आप लोग सहयोग करें ताकि ये भारत देश का नहीं, पूरे विश्व का ये मॉडल बन सके कि गौवंश को बचाया जाए और गौवंश के माध्यम से तरह तरह का समस्या का समाधान है। पूरा विश्व विजय का इसमें <clears throat> राज छुपा हुआ है। ये सनातनी ये सबको समझें। और कहा जाए तो सनातनी पूरे ब्रह्मांड में जितने जीव चराचर हैं सभी सनातनी। जिस जिसके शरीर के अंदर अग्नि, वायु, जल, मिट्टी और आकाश के तत्व है, सब सनातनी हैं। आज सनातन का जाने अनजाने कोई विरोध न करे, सनातन को जाने, सनातन का अनुसरण करें। जय गौ माता, जय श्री राम, जय भारत माता, वंदे मातरम।